नमस्कार दूस्तों आई डूप चैनल एक्जाम लर्नर में आपका स्वागत है दूस्तों आज किस वीडियो में लोग एड़ेट जूनियर हाई स्कूल प्रधाना ध्यापक या उमसाहय का ध्यापक भरती परिक्षा के लिए जीएस का बरहाओं प्रैक्टिसेट हल करेंगे इ से आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहें और इसका पीडियाप आपको हमारी टेलिग्राम चैनल पर मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्सेन में टेलिग्राम का लिंक दे दिया गया है वहां से जो एनकर किया पीडियाप भी डाउनलोड कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज का पहला प्रशन है पंचायती राज प्रडाली में पंचायत समीती किस अस्तर पर गठित की जाती है तो यहां बी या आपसन से हो जाएगा खंड अस्तर यानि की ब्लॉक लेबल पर यह गठित की जाती है पंचायती राज प्रडा के लिए निर्धारितिति से ठीक पांच वर्स तक होता है दूसरा पशने भारत में दल बदल अधिनियम कब पारित किया गया था तो ये 1985 में ये विकल्प यहां पे से हो जाएगा भारत में वर्स 1985 में 52 संबिधान संसुधन के द्वारा दल बदल बिरोधी कानून पारित किया गया और संबिधान की दस्वी अनुसूची जो है इसी से जोड़ी गई है तो यहां पे जो है ये आपसन से हो जाएगा तीसरा प्रशने आपका भारती संबिधान में किस अनुचेत के तहत संसुधन किया जाता है तो यहां डी आपसन से हो जाएगा अनुचेत 368 भारती सं अनुचे 368 के प्रावधानों द्वारा संसुधन किया जाता है और संभिधान संसुधन बिधेयेक संसत के दोनों सद्वारा अलग-अलग विसेश पहुमत से पारित होना आवश्यक होता है तो यहाँ D आपसन जो है सेव जाएगा संभिधान संसुधन किस अनुचे से भारत के मुख निर्वाचन आयुक्त की पदावधी 6 वर्स या 65 वर्स की आयुक्त जो भी पहलो होती है और मुख निर्वाचन आयुक्त की नियायले की नियायधीसों की समकच्छ होते है जितना वेतन उचितम नियायले की नियायधीसों को दिया जाता है उतना ही मुख नि चार आप्सन दिया गये इसमें आपको पताने कौन सी संस्था वह समवेधानिक नहीं है तो यहाँ पर यह आप्सन से हो जाएगा मानुमा अधिकार आयोग की स्थापना मानुमा अधिकार संदचल अधिनियम 1993 के प्रावधानों के दोरा 12 अक्टूबर 1993 इसमें की गई थी जो भी समवेधानिक संस्था है चटवा कोशन निमलिकित राजियों या संघ राजियों में से कौन पाकिस्तान से सीमा नहीं बनाता है तो यहाँ पर हीमानचल प्रदेश आप देख सकते हैं हीमानचल प्रदेश यह पाकिस्तान से सीमा नहीं बनाता है जबकि पंजाब, राज कि सीमा पाकिस्तान से मिलती है और भारत पाकिस्तान सीमा को रेट कलिप रिखा या सीमा जो निर्धार करती है सातवाँ प्रशना आपका निमलिखित में से कौन राजि सरवाधिक राजियों से सीमा बनाता है तो यहाँ पे D या आपसन से हो जाएगा उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश के सीमा वर्थी राजियों में देखा जाए तो हिमांचल प्रदेश, हरियाडा, बिहार, उत्राखंड, मधिप्रदेश, राजस्थान, जारखंड, 36 गड़ और एक केंसासित प्रदेश दिल्ली यह जो है लगता है कुल जो है 9 है केंसासित प्रदेश को लोग के राजियों यहाँ पे आठ राजियों और एक केंसासित प्रदेश को जो है उत्तर प्रदेश की सीमा टच करती है अठों कोशिन आपका पूदुचेरी का भी भाजन छेत्र किस राज्य में नहीं है तो यहाँ पर भी आपसमें से हो जाएगा तेलंगाना में पूदुचेरी का विश्तार तीन राज्यों में है तमिल नाडू, केरल और आंधर प्रदेश में इसकी राजधानी पूदुचेरी है यहाँ पर तमिल, तेलगू, मल्यालम, फ्रेंच, अंग्रे जी भासा बोली जाती है 1954 में फ्रांसीसी उपनिवेश से मुक्त होकर इसका भीले भारत में हुआ है पूदुचेरी का नौवप्रश्ण आपका गोबिंद सागर जील, भारत के किस राज़्य में इस्तित है तो यह हिमांचल प्रदेश में है सी आपसनिया पे सेव जाएगा गोबिंद सागर जील, यह हिमांचल प्रदेश में सतलज नदी सतलज नदी से निर्मित किया गया है महात्मा गांधी ने कौन सा सत्याग्रे शुरू किया था तो यहाँ ए आप्सन से हो जाएगा नमक सत्याग्रे सबीने अग्या आंदोलन यह आपका 6 अप्रेल डेट याद रखेगा 6 अप्रेल 1930 को प्रारंभ हुआ था गांधी जी ने 12 मार्च 1930 से ले करके 5 अप्रेल 1930 तक नमक सत्याग्रे रथात नमक कानून के उलंगर तो दांडी मार्च किया था इन्होंने उस्तों यह आप UPPSC और UPCCC ए एक्जाम के तियारी करना चाहते हैं और आप यह एक्जाम को क्रेक करना चाहते हैं तो आप Unacademy Learning Platform से जुड़के आप अपनी तियारी को बहतर तरीके से कर सकते हैं और एक्जाम को आप क्रेक कर सकते हैं आपको बताते हैं कि Unacademy Scholarship टेस्ट कराया जाता है यह हर संडे को दुपाहर एक बजे तो आप लोग इस टेस्ट में पार्टिसिपेट जरू कीज़ेगा यह बिल्कुल फ्री में टेस्ट कराया जाता है और साम को साथ बजे इसका एनालिसिस भी कराया जाता है तो इस टेस्ट को आप लोग जोई जरू कीज़ेगा उसका बाद अनेकेडमी प्लस फीचर्स जो है देख सकते हैं आप अनेकेडमी प्लस सब्सक्रिशन लेते हैं तो इतने सारे फीचर्स जो है आपको प्रवाइट के जाएंगे कंप्लीट एक्जाम प्रिपरेशन है इसमें रेगुलर डाउट क्लीरिंग सिसन है प्री टेस्ट सीरीज है वीकली मॉक टेस्ट एसा भी आपको मिलेंगे बैच कोर्स से जो अबलिबल है भी अनेकेडमी पर लक्षे UPPSC या पर सवार्डिनेट फाउंडेशन बैच कोर्स यह आपका 31 मार्च से शुरू हो रहा है यह जो है और 30 जनुरी 2022 को यह कोर्स जो है आपका कम्प्लीट करा दिया जाएगा उसके बाद लक्षे UPPSC 2022 से बारे मन्त प्रिलिम्स प्लस मेंस बैच कोर्स दोनों है यह आपका 1 अपरेल से जो है शुरू हो रहा है तो जो लोग इस बैच से जूना चाहते हैं आप जूर सकते हैं यह आप देख सकते हैं UPPSC की टॉप एजुकेटर्स के द्वारा आपको जो है पढ़ाया जाएगा फास्ट्रेक रिविजिन बैच है 60 डेच का यह आपका UPPSC प्रिलिम्स जीएस बैच के लिए है यह सेकेंड अपरेल को श्टार्ट हो रहा है और 6 जून को यह बैच जो है समप हो जाएगा उसके बाद है फास्ट्रेक रिविजिन यह आपका सीसेट के लिए है 60 डेच का बैच तो यह भी आपका सेकेंड अपरेल से सुरू हो रहा है और 30 महीं को यह बैच जो है आपका कम्प्रीट करा दिया जाएगा तो आप दिख सकते हैं आप यदि जी एस का आप 10 परसेंट का अडिशनल डिसकाउंट जो है मिल जाएगा यह न मंत का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको 10 प्रसेंट के साथ 1260 रुपए पई करना है उसके बाद 3 मंत का 1350, 6 मंत का 540, 12 मंत का 6300 और 24 मंत यह दो साल का सब्सक्रिप्शन यह आप लेते हैं तो आपक रेफरल कोड एकजार लर्नर यूज जरू किजेगा जिससे आपको एडिशनल 10% का डिसकाउंस जो है मिल जाएगा इगरहाम कोशन है नर्मदा बचाओ आंदोलन से निमलिखित में से कौन संबंधित हैं तो यहां C विकल्प सही है मेधा पार्टिकर नर्मदा बचाओ आंदोलन एप्रशिद्ध प्रियावरण कारिकत्री मेधा पार्टिकर द्वारा चलाया गया था और P हेगडे के द्वारा AP के आंदोलन जो है चलाया गया था जो की करनाटक में चलाया गया था और सुन्दर लाल बहुडा जो है ये चिप को आंदोलन इनके द्वारा चला गया था सलीम अली ये जो है प्रशिद्ध पच्छी ब्यग्यानिक थे तो C आपसन जो है यहाँ पे सेव जाएगा ब्रावा प्रश्ण है विशो बानी की दिवस कब मनाया जाता है तो यहाँ आपका 21 मार्च को मनाया जाता है बी बिकल्प सेव जाएगा बिस सु बानी की दिवस ये प्रतेक वर्श 21 मार्च को मनाया जाता है और 5 जून को बिस सु परियावरण दिवस के रूप में मनाया जाता है सोलसी तमबर को विस ओजोन दिवस के रूप में मना जाता है और 31 मई को ये आपका विस उतमबाकू निरोध दिवस के रूप में मना जाता है और 22 मार्च पुछा जाता है तो ये जल दिवस के रूप में मना जाता है 22 अप्रेल को पृतिवी दीवस के रूप में मनाया जाता है तिरावा कुशन आपका रिगवेध है तो यह आपका स्रोतों का संकलन है यह आपसन जो है सही हो जाएगे हाँ पे रिगवेध यह सबसे प्राचीन वेध है इसमें स्रोतों का संकलन है वेदों की संख्या चार है और उपनिस्दों की संख्या जो है वह 108 है चोधावा प्रशने निमलिकित में से किस राजववन्स के अभिलेक से इस प्रमप्रा का समर्थन होता है कि लुम्बनी साक्यमूनी बुद्ध का जन्मस्थान था यहाँ पर यहाँ पर यहाँ आपसन से हो जाएगा मौरी मौरी वन्सी सासक असोग के रुमिन्दी अभिलेक से सुचना मिलती है कि साक्यमूनी बुद्ध का जन्म जो है लुम्बनी में हुआ था पंद्रहों प्रशने निमलिखित में से किस प्रथा की सुरुवात राजपूतों के समय में हुई थी तो यह है जोहर प्रथा सी आपसन से हो जाए गए हैं पर राजपूतों द्वारा मुसलिम आकरमणकारियों से इस्त्रियों की रक्षा के लिए जोहर प्रथा का प्रचलन सुरू हुआ था इसमें सभी राजपूत पूरुसों के युद्ध में मारे जाने के प्रशाद किले में सभी इस्त्रियां सामोहिक रूप से चिता में कूद कर अपनी जान दे देती थी सुलाव प्रश्ने और अंगजेब की मृत्व के समय मराठा नेत्रित्तु किसके हाथों में था तो हुए था तारा भाई के हाथों में डी भी कल्प सही हो जाए गये हाँ पे राजा राम साहू इनका जो कारिकाल था 1689 से लेकर ही 1720 के प्रतनिधी के रूप में मराठों का नेत्रित्तु करता रहा और राजा राम के मृत्त के बाद उसकी बिध्वा पतनी तारा भाई ने अपनी चार वर्सी पुत्र को सिवाजी दुती के नाम से गद्धी पर बैठाया और मुगलों से स्वतंत्रता संघर्स जारी रखा और अंगजेब की मृत्त के समय मराठा नेत्रितु तारा भाई के ही हाथों में था तो डी आप संजो है सही हो जाए गए है ब्रिटिस भारत की राजधानी का कलकत्ता से दिल्ली अस्थाना अंत्रड किसके काल में करियान वित हुआ तो यह गए था लाड हार्डिंग के कारिकाल में वाईसराय लाड हार्डिंग के समय भारत की राजधानी का कलकत्ता से दिल्ली अस्थाना अंत्रड किया गया और वाइसराय लाड हार्डिंग ने 1911 इस भी में जार्ज पंचम यो महारानी मेरी को भारत बुलाया तथा दिल्ली में भविधर्बार का आयोजन किया जिसी दिल्ली दर्बार के नाम से जाना जाता है इसी दरबार में बंगाल भी भाजन को रद्ध कर दिया गया तथा राजधानी के अस्थानांत्रण की गोशना की गई तो 1911 में इसकी गोशना हुई थी और 1912 में दिल्ली जो है ये भारत की नई राजधानी बनी थी अठरवा प्रशने रॉलेट एक्ट किस वायसराय के ये काल में पारित हुआ था तो यहाँ पे सी आप सुसे हुआ जाएगा लाड़ चेम्स फोड़ लाड़ चेम्स फोड़ एवर्स 1916 से लेकर के 1921 के मद्धी जो है भारत के वायसराय रहे इनके कारिकाल में 1919 में जो है रॉलेट एक्ट ये पारित हुआ था 1900 प्रशने गुरुत्वा करशड के सारुभावमिक नियम का प्रतिपादन किस ने किया था तो यह थे निूटन ये बिकल्प से हो जाएगा गुत्वाकर्षड के सारुभवमिक नियम का प्रतिपाधन निूटन ने किया था और इस नियम के उसार दो पिंडों के बीच लगने वाले आकर्षड बल का परिडाम उन पिंडों के द्रविमान के गुडनफल के समानुपाती तथा उनके बीच की दोरी के और निमलिकित में किसके लिए माध्यम आवस्यक नहीं है? तो अपको बताना एक 40 आप से हो जाएगा बिकिरड दोरा उस्मा के अस्थाना नत्रन में किसी माध्यम जैसे वायू अथवाजल की आवस्यक्ता नहीं होती है 21 कोशन है भारती सम्मिधान में समानता का अधिकार पांच अनुच्छेदों द्वारा स्विक्रित हैं वे अनुच्छेद बताने हैं कौन कौन से हैं तो अनुच्छेद 14 से लेकर के 18 यहने की बी यापसन सही हो जाए हैं भारती सम्विधान द्वारा समानता का अधिकार जो दिया गया अपका अनुछेद 14-18 में दिया गया धर्म पालन करने का अधिकार वो 25-28 है स्वतनतरता का अधिकार अनुछेद 19-22 में जो है बढ़ी थे 22 वा प्रशन निमलिखित में से कौन जल से हलका है तो यह है सोडियम बी आपसन से हो जाएगा है पर सोडियम का आप पेच्छी घनत जो होता है 0.97 होता है और जल से हलका होने की कारण यह है जल पर तैरने लगता है तो यह है अस्थी मज्जा में डी आपसन से हो जाएगा लाल रक्त कडिका यह सोडियम से अक्सिजन लेकर सारे सरीर में पहुंचाने का कारी करती है और लाल रक्त कडिका आस्थी मज्जा यहने की बोन मैरों में विक्षित होती है तथा मनुष्य के सरीर में लगभग 120 दिनों तक के परसारित होती रहती है तिल्ली या प्लिहा जिसे स्प्लीन कहते हैं यह पुरानी रक्त कडिकाओं को नश्ट करने का कारी करता है 24 प्रश्ण निमलिखित में से कौन सा रोग एक वाइरस द्वारा होता है तो यहाँ पर हो जाएगा D आपसन सही हेपेटाइटीस हेपेटाइटीस भी एक संक्रामक रोग है जो कि हेपेटाइटीस भी नामक वाइरस की कारड़ होता है और इस व्यादी के कारड़ यक्रित यानिक लीवर में सूजन यहाँ जलन पैदा हो जाती है हेपेटाइटीस भी वाइरस जो है यह हेपा डियने वाइरस प्रिवार का एक सदस्त्री है यह पचीसमा प्रशन यह निमलिखित ब्रिक्षों में कौन पारिस्थित की मित्र नहीं है तो यह है यूकेलिप्टस बी आपसन जो है से हो जायेगा यूकेलिप्टस को उसकी अत्यधिक जल्ग रहन सकती की कारड़ प्रियावरण सत्रु के रूप में घोसित किया गया है इसको जिस अस्थान पर लगाया जाता है वहां की मित्टी का जलस्तर काफी नीचे चला जाता है तो इसलिए इसे प्रियावरण का सत्रु माना जाता है 26 प्रशन भोपाल गैस त्रासदी से संबंधित योगिक का नाम क्या था तो आप सबको पता होगा यह आप समस्क्राइब का मित्टाइल आइसो साइनाइट जिसे यमाइसी कहा जाता है साटफा में भोपाल गैस कांड यह आपका 1984 इस भी में हुई थी और भोपाल में इस्तित यह यूनियन कारबाइड नामा कंपनी से जो है 13 दिसंबर 1984 के बीच जो है यह आपका घटना हुआ था 27 था प्रशन है आपका नाभिकी उर्जा का उपयोग प्रायह कारक है किसका तो यहां सी आपस्टाइब का उसमी परदूशड का नाविकी उर्जा का उपयोग प्रायह उसमी प्रदूसर यानि कि थर्मल पालूशन का कारक है और विभिन उत्पादक सेंत्रों में विभिन रियेक्टरों के अतितापन के निवारड के लिए नदी योम तालाबों के जल का उपयोग किया जाता है और सीतलन की प्रिक्रिया के फल सरुप गर्म हुआ जल पुने जल सुरोतों में गिराया जाता है इस तरह के गर्म जल से जल सुरोतों के जल किताप में हानिकारक ब्रिद्धी हो जाती है इसे ही उसमी प्रदूशण कहते हैं यहीं कि thermal pollution ही कहा जाता है 28 प्रशने अधूरे प्रजोलन के कारड मोटर कार यों सिग्रेट से निकलने वाली रंगहीन गैस कौन सी है तो यह है आपका कारबन मोनो आकसाइड सी बिकल्प से उजग मोटर कार तथा सिग्रेट के अधूरे परजोलन के कारड निकलने वाली रंगहीन गैस कारवन मोनो आकसाइड है और यह रक्त के हेमोगलोबीन के साथ क्रिया करके एक अस्थाई योगीक बना लेती है जिससे हेमोगलोबीन अक्सीजन को उतको यानिकी टीशू तक नहीं पहुचा पाता है और यह मानो स्वास्त के लिए अतियंत ही हानिकार गैस है उन्तीशों प्रशन एक पारिस्थितिक तंत्र में उर्जा की मात्रा एक पोसड अस्तर से अन्य अस्तर में अस्थाना अंत्र के पस्चात आपको बताना है घटती है बढ़ती ह या बढ़ सकती है घट सकती है तो इसमें जो बी आपन से हो जाएगा घटती है पारिस्थितिक तंत्र में उर्जा का प्रवाह ए जैविक पडाली से ले करके जैविक पडाली की दिसा में होता है और उसमा गत्की के दूसरे नियम के अनुसार जब उर्जा एक पोसड अस् करणारियों को सबसे कम उर्जा की प्राप्ति होती है तो यहां मी आपन से होजाएगा अपका घट्टी है टीस्वा प्रशिन है पारिस्थितिक तंत्र यानि सर्वाहारी यानिकी आमनिवूरस को प्राप्त होता है एक तीस्वा प्रशन आपका GST किस तरह का कर है आप प्रत्यक्ज कर है या पूरे देश के लिए एप्रत्यक्ज कर है जो की भारत को एक इकरit, साज़ा बजार के रूप में परिवर्ठिक कर दिया है 32 जो प्रश्ण आपका भारत में निर्धनता के अस्तर का आकलन किया जाता है तो C आपसन से हो जाएगा परिवार के उपभोग बेया के आधार पर यह प्रश्ण जो है कई बार पूछा गया है महतपूर है याद रखेगा यहाँ पर C आपसन जो है सही हो जाएगा भारत में निर्धनता का आकलन यह योजना आयोग द्वारा प्रतेग पांच बरस पर राश्ट्री प्रतिदर सर्वेग छड संग्ठन जिसे N.S.S.O. द्वारा संग्रहित परिवार आधारित उपभोग बेया के आकलन के अधार पर किया जाता था अब आपको पता होगा योजना आयोग का नाम बदल करके क्या कर दिया गया है तो नीती आयोग और यह आपका 1.S.S.O. द्वारा जारी किया जाता है तो भारत में निर्धनता के अस्तर का आकलन किया जाता था तो परिवार के उपभोग और ब्याय के आधार पर 33 प्रशने जनकर्णा 2.11 एनुसार निमलिखित में से किस भारती राज में महिला साक्षर्ता नियुनितम थी तो यह राजस्थान में भी आपसंग जो है सिख जाएगा जनकर्णा तो यह रही गैरिक इनुसार आप देख सकते हैं यहाँ पे जो आपसंग दिया गए राजस्थान राजस्थान में जो महिला साक्षर्ता धर है वह 52.1 प्रत्शत है भारत में नियुनितम महिला साक्षर्ता यदि देखा जाए उबराल में तो वह बिहार राजिक लेकिन आपसंग में जो है केवल यहाँ पे राजस्थान सही होगा 34.1 प्रत्शने मुद्रा योम बित्ती मामलों में सरकार का बित्ती अभिकरता योम सलाहकार कौन है तो वह हो जाएगा RBI C आपसंग यहाँ पे से हो जाएगा भारती रिजर बैंक यह देश का केंद्री ब बीज यह आपका सुमेलित नहीं है केसर एक मसाला है जिसे पौधों के पुस्प की वरतिका यहनिकी स्टाइल जिसे खाजाता है वरतिकागरी यह इस्टिगमा से प्राप्त किया जाता है इस पौधे का वानस्पतिक नाम जो है क्रोकस सेटाइवस है जो की इरिडेसी कुल क के अंतरगत यह आता है तो बी आपसना आपका सुमेलित नहीं बाकी अधरक जो है राइजोम सही है अफीम अफीम की डूडी सन जो है इतनी से प्राप्त किया जाता है 36 प्रशने 16 जनुरी 22 को लांच हुए संदक्षड चमता महुत्सव सक्षम 2020 से संबंधित निम्न कत्षणों पर बिजार कीजिए पहला दिया गया यह नवीन योम नवीकरडी उर्जा मंत्राले की एक पहल है दूसरा है महीने भर चलने वाला यह अभियान प्रिटोलियम संदक्षड अनुसंदान एसोसियेशन यानि की PCRA द्वारा लांच किया गया तीसरा है इसका उद्येश भोगताओं को स्वैक्ष इधनों की तरफ प्रेरिद करना तो उपरिवत कत्मों में से कौन सा कथन सही है यह बताना है तो यहाँ जो है आप देख सकते हैं आपका की दूसरा और तीसरा जो है वह सही है पहला इसमें आपका सही नहीं है से तीसवा प्रेशना आपका 17 जनुवरी 22 को प्रसिद सास्तरी गायक और संगीतकार उस्ताद गुलाम मुस्तफा खान का निधन हो गया उन्हें किस वर्स पदम भीभूसर से सम्मानित किया गया था तो डी आपसन से हो जाएगा वर्स 2018 में 17 जनुवरी 22 को प्रसिद सास्तरी गायक और संगीतकार उस्ताद गुलाम मुस्तफा खान का निधन हो गया वह 89 बर्स के थे 89 वर्स के थे इनका भी जो है हाले में निधन हुआ है 38 कोशन है 9 जनुवरी 22 को 16 प्रवासी भारती दीवस सम्मेलन को आभासी प्रारूप में अनके वर्चुल माधियम से आउजित किया गया इससे संबंधित सही कथन पर विचार कीजिए तो इसमें आप देख सकते हैं यह आपसन कि इस बार सूरिनाम के राश्पती चंद्रिका प्रशाथ संतो की इस संबंधिती रहे पहला सही है पाकिजोहिस में कोई सही नहीं है 9 जनवरी 22 सलाहमा प्रवासी भारती दीवत संबंधित किया गिया यह संबंधित मंतराले का प्रमुख कारिकर में तथा प्रवासी भारतीयों के मध्य संबाद अस्तापित करने यह उन से जुडने के लिए एक महतपूर मंच परदान करता है इस सम्मेलन का मुख्य भी से यानि कि थीम जो रहा आत्म निर्भर भारत में योगदान था और इस बार सम्मेलन के मुख्य आती थी सुरिनाम की राष्ट पती चंद्री का प्रशाद संतोखी थे तो ए आपसन जो है केवल सही है थीम याद रखेगा हमेशा पूशा जाता है तो आत्म निर्भर भारत में योगदान इस बार का थीम रहा है शुलाहों प्रवासी भारती दिवसका 49 प्रशने निर्माराधीन तिरप्रवा भांगलादेश मैत्री सेतु किस नधी पर इस्थित है तो यह फेनी नधी पर इस्थित है यह आपसन सेव जाएगा जनवरी द्वारी द्वारी किस में राष्टी राजमार्ग और संडचनाभिकास निगम लिमिटेड द्वारा ति योजना सुरू की गई है तो यह सुरू किया गया केरल राज में भी आपसन जो है सही हो जाएगा 16 जनवरी द्वारी किस को केरल के राजिपाल आरिफ मुहम्मद खान ने राज के दस हजार प्रतिभा साली लेकिन आर्थिक रूप से कमजोर छात्रों को मुप्त में प्रसा सुरू 1 आईएस कारिकरम को विधिक इरूडाइट फाउंडेशन प्रायजुकों की मदद से लागू करेगा 41 प्रशने 15 से लेकर के 17 जनवरी द्वारी कीज के मध्य बिहार में प्रथम राजी पच्छी महोच्सो कलरो का आयोजन किस अभ्यारन में किया गया है तो ये नागी नक्टी पच्छी अभ्यारन में किया गया बी आपसम जो है से हो जाएगा 16 जनवरी द्वारी कीज को बिहार के मुख्य मंत्री नितीश कुमार ने प्रथम राजी पच्छी महोच्सो कलरो का उधगाटन किया इस महोच्सो का आयोजन नागी नक्टी पच्छी अभ्यारन में किया गया है 42 वां कोश्चन ने दे गए विकल्पों में से संबंधित सब्द को चुनिए तो यहां देख सकते हैं आप नाटक का संबंध दिया गया अभिनेता से तो संगीत गोस्टी का संबंध किस से होगा तो यहां जो है बी आप्सन से हो जाएगा संगीत अग्य से जिस प्रकार बिना अभिनेता के नाटक का मंचन नहीं हो सकता है 43 question एक बिसिष्ट कोड़ भासा में match को n, y, w, ym कोड़ किया गया है board को cm, d, n, i लिखा जाता है तो इस कोड़ भासा में print को किस परकार लिखा जाएगा तो m को कोड़ किया गया है n तो m के बाद क्या आता है n यहना की प्लस 1 किया गया A के बाद जो है A को Y कोट किया गया है तो A Y यानिकि माइनस 2 किया गया है फिर जो है T को कोट किया गया है W T U V W यानिकि प्लस 3 किया गया है फिर जो है C को कोट किया गया है Y तो यह माइनस 4 हो जाएगा और H को कोट किया गया है Y H I J K L Y यहीं कि प्लस पांच किया गया है तो एक क्रम आप देखेते हैं प्लस 1, माइनस 2, प्लस 3, माइनस 4 और प्लस 5 तो इसी तरह बोड को CMD, यहाँ भी सेम कोड किया गया है तो प्रिंट को उसी तरह आपको कोड कर देना है तो P को कोड क्या करेंगे प्लस 1, तो P के बाद क्या आ जाएगा Q, फिर R को माइनस 2 करेंगे, तो R में माइनस 2 करेंगे तो हो जाएगा आपका P, P की वार होता है फिर जोए I को प्लस 3 करेंगे, तो I को प्लस 3 जब करेंगे, तो हो जाएगा आपका I, J, K, L फिर जोए N को minus 4 करेंगे तो हो जाएगा यहाँ पे j, k, l, y, m, y, n होता है फिर जो है t को आपको plus 5 कोट करना है t में आप 5 जोड देंगे तो हो जाएगा आपका y तो q, p, l, j, y आप देख सकते हैं option में जो d option जो है हाँ सही हो जाएगा 44 कोशन आपका देगए बिकल्पों में से बिसम, सब्द या बिसम, सब्द युग्मों को पहचानिए तो यहाँ पे आपका d option जो दिया गया है क्रित्रिम, अंग, बिसे सगी यह आपका भिन है क्योंकि प्रसूती, फुफुस, रोग, और पैर बिसे सगी यह तीनों बेक्ति के जीवित अंगों का भिसलेशन करते हैं जबकि क्रित्रिम, अंग, बिसे सगी यह बेक्त के सजीव, अंगों के खराब होने के पश्याद अस्थानपन अंगों के भिसे में यह भिसलेशन करते हैं तो d या आपसम आपका भिन हो जाएगा 45 परशने किसी सांकितिक भासा में monkey को कोट किया गया x, d, j, m, n, l कितरे तो tiger को असी संकेत भासा में कैसे लिखा जाएगा तो आप देश़ेदें m को कोट किया गया है m को last में कोट किया गया m, l में तो यहां कितना हो रहा है l, m होता है, यानि कि minus 1 O को j5, k對 KIya गया है कितना E N में, यहाँ भी minus 1 हो रहा है, E N को E M में, यहाँ भी minus 1 K को j1, J में, यहाँ भी minus 1, इस तरह E को D में, यहाँ भी minus 1, और Y को X में, यहाँ भी minus 1 तो minus 1 आपको यहाँ भी लिख देना है T के पहले just पहले क्या आएगा माइनस न करेंगे तो पहले आएगा तो T के पहले आपका आजाएगा Yes उसको हम लास्ट में लिखेंगे फिर I के पहले क्या आएगा तो I के पहले आता है आपका Yes उसके पहले लिखेंगे फिर G के पहले क्या आएगा आपका तो G के पहले आता है F, फिर जो है E के पहले क्या आएगा, तो D आएगा, फिर R के पहले क्या आएगा, तो Q आएगा, तो Q, D, F, उसके बाद जो है H, Yes, तो यहाँ आप देख सकते हैं, आपका B आप समझ जो है, सही हो जाएगा, 46 वाद प्रश्ने हरी को याद है कि उसके पिता का जन्म दिन 13 और 16 जून के बीच में पढ़ता है, जबके उसकी बहन को याद पढ़ता है कि उसके पिता का जन्म दिन 14 और 18 जून के बीच पढ़ता है, तो उनके पिता का जन्म दिन किस दिन होगा, जिस पर दोनों सहमत हों, जो है 14 से 18 जून के बीच पड़ता है अत्य है उनके पिता का जन दिन अब देश रते हैं किस दिन पड़ेगा तो 15 जून को पड़ेगा बीच में कामन्ज होगा आपका 15 जून होगा तो भी आपसन जो है सेव जाएगा 47 प्रशन आपका कथन दिया गया सभी दार्शनिक पूरुष होते हैं सुकरात दार्शनिक था तो निसकर्स पहला है सुकरात पूरुष था दूसरा महिलाएं दार्शनिक नहीं होती हैं तो यहां आपका D आपसन से हो जाएगा, दोनों ही सही है, प्रस्ण में आपका दिया गया है कि चुकि सभी दार्षनिक पुरुस होते हैं, अर्थे महिलाएं दार्षनिक नहीं होती हैं, साथ ही, चुकि सुकरात दार्षनिक था, अर्थे सुकरात पुरुस था, इस प्रकार दोनों ही निसकरस आपका क्या होगा यहां सही होगा और तालीसोग प्रशने डाइनो एडवेंचर पार्क यों फासिल्स म्यूजियम कहां इस्तित है तो यह मांडू में है C आपसम जो है सही हो जाएगा आपका उन्चास्वा कोशने भारत छुड़ा अंदोलन की तोरान उतर प्रदेश में कहां पर समाना अंतर सरकार की अस्थापित की गई थी और अंतीम प्रशने आपका चोरी-चोरा कांड किस गवर्नर जनरल के समय में हुआ था डेट भी पूछा जाता है कभी-कभी याद रखीगा तो यहां पर आपका C आपसम से हो जाएगा लाड रीडिंग के समय चोरी-चोरा इवत्तर प्रदेश की गुरफपूल जन्पद में इस्तित है और अस्थायोग अंदोलन की दोरान फरवरी 1922 पांच फरवरी 1922 इस भी में जो है लाड रीडिंग के समय ये घटना घटित हुई थी और इसी के पशात गांधी जी ने अस्थायोग अंदोलन अस्थगित कर दिया था और अभी हाली में जो है चोरी-चोरा सताबदी समारो भी जो है मनाया जा रहा है तो यहाँ पे सी आप समझो है सही हो जाएगा आपका लाड रीडिंग के समय में ये कांड हुआ था तो दोस्तों जो है ये था आपका आइडेट जुनियर हाई स्कूल प्रधाना ध्यापक योम साहय का ध्यापक भरती परिक्षा के लिए जी एस का ब्राहमा प्रैक्टिस सेट इसके पहले जो है इग्यारे प्रैक्टिस सेट वह हथा करा चुके हैं जो लोग नहीं देखे हैं चैनल के प्लेलिस्ट में जा क्या वहां से सभी वीडियो को देख सकते हैं तो वीडियो दी पसंद आया हो, तो लाइक शेर कर दीजेगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा, साथ में फिल आइकन को प्रेस कर लिजेगा, जिसे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद